इस पावर सप्लाई के बारे में मैंनो जो कंपोनेंट्स यूज किये है जो मॉड्यूल्स यूज किये है उन सब के बारे में बताऊंगा So let's get started with the box यह box जो मैंने यूज किया है वो एक ABS प्लास्टिक बॉक्स है जिसका dimensions में आपको screen पर show कर दूँगा यह आपको एक electrical shop में मिल जाएगा उसके बाद front side पर आप देख सकते हो एक display module यह voltage up to 100 volts and current up to 10 ampere तक measure कर सकता है जो पुरा circuit diagram है वो मैं वीडियो में share कर दूँगा इसलिए वीडियो को end तक देखिए फिर next जो है डिस्पले के side में मैंने banana connectors यूज किया है output को load से connect करने के लिए so guys जैसा कि आपने देखा screen पे minimum voltage डिस्पले पर 1.2 volts था and maximum voltage 19.3 के असपास so जो output voltage मिल रहा है वो एक बार multimeter से मैं आपको check करके बताता हूँ तो multimeter यहाँ पर show कर रहा है 12.5 और हमारा display 12.4 तो it is quite close generally beginners के लिए voltage up to 12 to 15 volts and current up to 2 amps तक required होता है so as I said earlier मैं यहाँ पर laptop का charger यूज कर रहा हूँ input देने के लिए but अगर आपके बास laptop का charger नहीं है तो आप एक SMPS या फिर एक adapter यूज कर सकते हो जिसका voltage 12 to 15 volts हो सकता है max और current हो सकता है 2 amps max to max उससे ज़्यादा मिला तो बेटर रहेगा मैं जो laptop का charger यूज कर रहा हूँ उसका आप देख सकते है output voltage है 20 volts and output current है 4.5 amps इसके बाद चलते हैं box के अंदर जाके SML किया हूँ है तो जैसे की आप circuit देख सकते हो PCB पर वो है 7805 voltage regulator जो की मैं यूज कर रहा हूँ मेरे डिस्पले को 5 volts constant supply देने के लिए तो डिस्पले को वहाँ से 5 volts का supply मिल रहा है उसके बाद मैंने on-off switch attach किया है और उसके साइड में है DC jack जहाँ पर मेरा charger connect होता है इसके बाद at the end ये पावर सप्लाई का important module है ये XL4015 constant voltage bug converter जो की output voltage up to 32 volts and output load current up to 5 amperes तक दे सकता है बट गाईज आप अगर इसको 1.5 या फिट 2 amps के ओपर continuous चला रहे हो तो आपको cooling प्रोवाइड करना होगा प्रोवाइड करना है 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 झाल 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 झाल